राजसान सक्षक पत्रता परक्षा के जरिये राजिय में 31,000 सक्षक भरती को बढ़ा कर 50,000 करने की मांग कर रहे अभियार्तियों को पुर्व डिप्टी सीम सचिन पाइलेट का समर्थन मिला है सचिन पाइलेट ने मुख्यमंदरी अशोग गहलोत को पत्र लिख कर बेरोजगार युवाओं की मांग को ध्यान में रख कर उचित कारवाई करने की मांग की है शोशल मीडिया पर वाइरल हो रहे पत्र में सचिन पाइलेट ने कहा है कि रीट परिक्षा 31,000 सिक्षक भरती के लिए आयोजित की गई थी लेकिन अभियारतीयों ने मांग की है कि 31,000 के अस्थान पर 50,000 बेरोजगार सिक्षकों को रिक्त पदों पर न्युक्ति दी जाए ये अभियारती काफी समय से अपनी मांग को लेकर आनदोलन रत है अता आपसे अनुरोध है कि आंदोलन रत परिक्षारतियों की मांग पर सहानु भूती पुर्वक विचार कर समूचित कारवाई करने का श्रम करें वहीं बता दे कि रिपोर्ट के अनुसार सचिन पाइलेट के अलावा कई विधायक भी अभियार्तियों के समर्थन में सरकार को पत्र लिख चुके हैं सचिन पाइलेट के समर्थन के बाद अभियारती शोशल मीटिया पर सिक्षा मंत्री बीजी कलाब मुख्य मंत्री अशोक गहलोत को टैग कर अपनी आवाज उठा रहे हैं बतादे जयपूर शहीद समारक पर करीब दो महिने से अभियारती आंदोलन कर रहे हैं यहां आमरम अंसन पर बैठे शात्रों से एक को रविवार को ठंड लगने से तबियत बिगड़ गई है अपनी मांगो को लेकर करीब सत्तर से ज्यादा विधायोकों के अलावा खुद मुख्य मंत्री अशोक गहलोत को पत्र लिख चुके हैं आपको हमारी रिपोर्ट कैसी लगी हमें कॉमेंट बॉक्स में लिखिए बाकी और खबरों के लिए जुड़े रहे हैं SPN 9 News के साथ